प्रिय दर्शकों नमस्कार, आइए सुनते हैं आज का मुख्य समाचार। SAIL RSP की विभिन्न शॉप्स यूनिट से जुड़े ठेका श्रमिकों को आरपीएल प्रमाण पत्र प्रदान। कार्यस्थल सुरक्षा सुदृढ़ करने हेतु SAIL ने शुरू की नई सुरक्षा चक्र योजना और SAIL RSP द्वारा भिन्नक्षम बच्चों की यातायात की सुविधा के लिए होम एंड होम को वैन प्रदान। अब समाचार विस्तार से। SAIL Rourkela इस्पात सेंटर के ज्ञानार्जन एवं विकास विभाग द्वारा विभिन्न विभागों में संपर्क कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं, जहां विभागीय प्रमुखों की उपस्थिति में ठेका श्रमिकों को आरपीएल प्रमाण पत्र प्रदान किए जा रहे हैं। यह पहल विभागीय संपर्क बढ़ाने तथा कर्मचारियों के प्रदर्शन एवं कौशल में सुधार लाने के लिए बनाई गई है। हाल ही में रिपेयर शॉप मैकेनिकल आरएसएम विभाग ने आयोजित एक समारोह में मुख्य महाप्रबंधक शॉप्स एवं डिजाइन श्री रवि रंजन ने समारोह की अध्यक्षता की तथा शॉप्स विभाग के विभिन्न इकाइयों से जुड़े 30 ठेका श्रमिकों को आरपीएल प्रशिक्षण कार्यक्रम सफलतापूर्वक पूरा करने के लिए प्रमाण पत्र प्रदान किए। इस अवसर पर महाप्रबंधक प्रभारी डिजाइन एवं शॉप श्री शेखर नारायण, महाप्रबंधक प्रभारी शॉप स्ट्रक्चरल एवं फैब्रिकेशन एवं पीसीएस श्री एस सी साबत, महाप्रबंधक आरएसएम श्री डी के नायक, विभाग के अन्य वरिष्ठ अधिकारी एवं कर्मचारी उपस्थित थे। कार्यक्रम का संचालन एल एंड डी विभाग की टीम ने किया, जिससे वरिष्ठ प्रबंधक सुश्री अन्नपूर्णा बेहरा, प्रबंधक सुश्री विनीता तिर्की और कनिष्ठ अधिकारी श्री आलोक रंजन बेहरा शामिल थे। कार्यक्रम का नेतृत्व महाप्रबंधक श्री एच एन पति और महाप्रबंधक Shri S Koda H R L and D ने किया। विशेष रूप से इन ठेका श्रमिकों को कार्य कौशल के साथ साथ व्यवहार आधारित कौशल में भी प्रशिक्षित किया गया। पाठ्यक्रम के दौरान उन्हें उद्यमिता के टिप्स दिए गए। मूल्यांकन के बाद उन सभी को प्रमाणित किया गया। प्रमाणन का मुख्य उद्देश्य देश के पहले से मौजूद कार्यबल की दक्षताओं को मानकीकृत राष्ट्रीय कौशल योग्यता फ्रेमवर्क एनएसक्यूएफ के अनुरूप बनाना है। कार्यक्रम के दौरान ज्ञानार्जन एवं विकास विभाग की गतिविधियों पर प्रकाश डाला गया और ज्ञानार्जन एवं विकास के कार्यक्रम को और अधिक प्रासंगिक और जीवंत बनाने के लिए प्रशिक्षण आवश्यकताओं पर विस्तार से चर्चा की गई।
Steel authority of India limited SAIL ने कार्यस्थल सुरक्षा को सुदृढ़ करने और संगठन के भीतर सक्रिय जोखिम प्रबंधन संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए एक नई सुरक्षा चक्र योजना शुरू की है। यह योजना सुरक्षा जोखिमों की पहचान करने और उन्हें कम करने में सभी स्तरों पर कर्मचारियों को सक्रिय रूप से शामिल करने, पूरे संगठन में सुरक्षा उत्कृष्टता की संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए बनाई गई है। प्रत्येक संयंत्र यूनिट में एक समिति द्वारा टीमों का चयन किया जाएगा और एक व्यापक स्कोरिंग प्रणाली के आधार पर उनकी प्रभावशीलता का मूल्यांकन किया जाएगा। प्रत्येक सुरक्षा चक्र में समन्वयक के रूप में एक अधिकारी, अगुवे के रूप में एक कर्मचारी और अधिकतम चार कर्मचारी सदस्य होंगे। इसके अतिरिक्त टीमें परियोजना कार्यान्वयन के लिए ठेका श्रमिकों को भी शामिल कर सकती है, जिसमें सभी शामिल पक्षों को प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा। सर्वोत्तम प्रदर्शन करने वाली टीमों को प्रशंसा पत्र, प्रमाण पत्र के माध्यम से मान्यता मिलेगी, जिसमें सर्वोच्च रैंक वाली टीमों को नगद पुरस्कार दिए जाएंगे। विजेताओं को पच्चीस हजार रुपये तक की राशि मिलेगी, जबकि प्रथम और द्वितीय विजेता को क्रमशः पंद्रह हजार रुपये और दस हजार रुपये मिलेंगे। सभी परियोजनाओं के परिणामों को समेकित किया जाएगा और सेल में साझा किया जाएगा ताकि ज्ञान का आदान प्रदान हो सके और सर्वोत्तम प्रथाओं को अपनाया जा सके। परियोजना दिशा निर्देशों, आवेदन पत्रों या अन्य पूछताछ के बारे में अतिरिक्त जानकारी के लिए कार्मिक अपने संबंधित ज्ञानार्जन और विकास विभाग या सुरक्षा विभागों के प्रमुखों से संपर्क कर सकते हैं। सुरक्षा चक्र योजना का शुभारंभ संगठनात्मक संस्कृति में सुरक्षा को गहराई से समाहित करने के लिए एक सक्रिय कदम है ताकि कर्मचारी सुरक्षित कार्य वातावरण गढ़ने में सक्रिय रूप से योगदान दे सकें और सुरक्षा मानकों में निरंतर सुधार लाया जा सके। SAIL Rourkela इस्पात संयंत्र RSP ने मानसिक रूप से दिव्यांग बच्चों के लिए एक विशेष स्कूल होम एंड होम को वैन प्रदान की है। 30 जुलाई को निगमित सामाजिक दायित्व विभाग में आयोजित एक समारोह में कार्यपालक निदेशक मानव संसाधन तथा अतिरिक्त प्रभार कार्यपालक निदेशक परियोजनाएं श्री तरुण मिश्रा ने भिन्नक्षम बच्चों के उपयोग के लिए वाहन प्राचार्य होम एंड होम सुश्री पद्मिनी दास को सौंपा। इस अवसर पर मुख्य महाप्रबंधक परियोजना वाणिज्यिक डॉक्टर जी एस दास, महाप्रबंधक सी एस आर सुश्री मुनमुन मित्रा, महाप्रबंधक प्रभारी परिवहन और एफ एम एम श्री अवकाश मलिक और सी एस आर विभाग और होम एंड होम के अन्य वरिष्ठ अधिकारी और कर्मचारी उपस्थित थे। समारोह का संचालन सहायक महाप्रबंधक C S R Shri T B Toppo और सहायक महाप्रबंधक C S R Shri A N Pati द्वारा किया गया।
दिव्यांगजनों को सहायक उपकरण वितरण के एक भाग के रूप में परिवहन विभाग द्वारा सीएसआर पहल के तहत 16 लाख रुपए की लागत वाली वैन खरीदी गई, जो सामाजिक जिम्मेदारी और समावेशिता के प्रति RSP की प्रतिबद्धता को दोहराती है। यह वैन भिन्नक्षम वाले बच्चों के लिए परिवहन का एक सुरक्षित और सुविधाजनक तरीका सुनिश्चित करेगी, जिससे उन्हें स्कूल आने जाने में आसानी होगी। इससे बच्चों को शिक्षा और अन्य आवश्यक सेवाओं तक पहुंच बनाने में मदद मिलेगी। इसी के साथ आज के हिंदी समाचार समाप्त होते हैं। नमस्कार।